हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। Central board of secondary education CBSE केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है vacancy का। PERMANENT पोस्ट आई है, 16 सब्जेक्ट की vacancy की बात करने वाले हैं इस वीडियो में। सैलरी 85,000 तक आपकी यहाँ पर रहेगी। कोई भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और भी कई पोस्ट हैं जहां पर पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस बीएड मांगा गया है। इस वीडियो में हम केवल एक ही पोस्ट को कवर करेंगे, असिस्टेंट सेक्रेटरी की जो पोस्ट है जिसमें कोई भी ग्रेजुएट पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट वीडियो में जो है दूसरी पोस्ट की हम बात करेंगे, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले मेन वेबसाइट पर देखेंगे। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड cbse की ये मेन वेबसाइट है। सबसे पहले आप लोगों को मुख्य वेबसाइट, यहाँ मेन वेबसाइट, इस पर क्लिक करना है। तो जो है हम लोग आ गए मेन वेबसाइट पर, ठीक है। यहाँ पर सेकंड नंबर पर आप देखें latest at the rate CBSE, second number पर है vacancy notification for various post. तो इस तरीके से जो है शॉर्ट नोटिस है, vacancy नोटिफिकेशन 29 फरवरी का है ये। स्टार्टिंग date जो है 12 मार्च 2024 है, क्लोजिंग date 11 अप्रैल 2024 है। ये शॉर्ट नोटिस है। नेक्स्ट इसी के आगे लिखा है डिटेल नोटिफिकेशन, ठीक है, तो इस पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद जो है syllabus भी डाल दिया गया है और कैसे अप्लाई करना है तो रेड कलर में लिखा हुआ है click here to apply for assistant secretary. अब चलिए देख लेते हैं डिटेल में नोटिफिकेशन। ये complete है नोटिफिकेशन, बहुत सारी पोस्ट की vacancy है। The candidate must be a citizen of India. तो यहाँ पर सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। 12 मार्च से लेकर 11 अप्रैल तक जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। पोस्ट कोड 1 एंड 2, तो सबसे पहले जो है name of post assistant secretary administration, जो कि ग्रुप ए की पोस्ट है जिसमें क्वालिफिकेशन केवल बैचलर डिग्री कहा है, केवल स्नातक मांगा है। आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी में भी आपने किया हो, कोई भी परसेंटेज वगैरह यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। उम्र जो है यहाँ पर जनरल कैटेगरी की 35 ईयर रखी गई है। उसके बाद एकेडमिक में आप देखें पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है, और यानी जो आपको सब्जेक्ट दिखाए हैं उनमें, और बीएड होना चाहिए, नेट या स्लेट क्वालिफाई हो। असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो है केवल बैचलर डिग्री कहा गया है, ठीक है। और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने नेट क्वालिफाई कर लिया है या राज्य का जो है स्लेट आपका क्वालिफाई है, तो यहाँ पर एकेडमिक असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ये ग्रुप ए की vacancy है, बहुत अच्छी vacancy आई है, PERMANENT पोस्ट है। अब जो है एज देख लेते हैं। एज इन्होंने जो आयु सीमा में जो छूट दी है जनरल कैटेगरी की 35 ईयर कही गई है, एस सी एस टी को जहां 5 साल की छूट है, ओबीसी तीन साल की छूट है। पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व कैटेगरी के, जिसमें वुमेन भी इंक्लूड हैं, दस साल की छूट है। और पीडब्ल्यूवीडी ओबीसी के तेरह साल की छूट है। एससी एसटी में पंद्रह साल की छूट है। वुमेन कैंडिडेट के लिए आप देखें, किसी भी कैटेगरी की है, दस साल की यहाँ आयु सीमा में छूट है, यानी 45 ईयर तक की कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकती हैं। फीस जो है इन्होंने बताई है, ग्रुप ए की पोस्ट है, एप्लीकेशन फीस पंद्रह सौ रुपए है ग्रुप ए के लिए, ठीक है। Unreserved category OBC and EWS के लिए। बाकी SC ST PWBD ex serviceman women women candidate के लिए कोई फीस नहीं है, कोई भी फीस जो है वुमेन कैंडिडेट के लिए नहीं है। और जो भी CBSE एम्प्लॉय है तो उनके लिए भी कोई फीस नहीं है, ठीक है, जो कि रेगुलर है। तो बहुत अच्छी vacancy है, PERMANENT पोस्ट है CBSE की तरफ से। सिलेक्शन कैसे होगा तो एग्जाम के थ्रू होगा और लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा, जिससे कि आप लोग जो है अपना syllabus, जो भी कैंडिडेट तैयारी करना चाहते हैं तो syllabus वगैरह सारी चीज़ें चेक कर लेंगे, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी vacancy है। Assistant secretary administration pay level ten, बहुत अच्छी सैलरी जो है यहाँ पर आपकी बन जाती है अगर आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो जाता है। तो ज़्यादा क्वालिफिकेशन भी नहीं मांगी है इस पोस्ट के लिए, केवल GRADUATE पास कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और जो कैंडिडेट असिस्टेंट सेक्रेटरी एकेडमिक के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो यहाँ मास्टर डिग्री आपकी सब्जेक्ट में बीएड, नेट या स्लेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। बाकी जो पोस्ट हैं उनको भी जो है कवर कर दिया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.